लोग बाग कहते हैं कि भाजपा इसीलिए चुनाव जीत जाती है क्योंकि उनका संगठन इतना मजबूत है कि उसका किला कोई भेद नहीं सकता। अगर बूथ वाइज बात की जाए तो हर बूथ पर भाजपा का एक सदस्य सक्रिय रहता है और वो अपना काम इतना ईमानदारी से करता है कि एक भी गड़बड़ का कोई सवाल ही नहीं उठ सकता है। लेकिन अब भाजपा जो कर रही है वही काम RJD भी कर रही है और RJD ने यह सुनिश्चित कर लिया है कि हर बूथ पर हमारा भी आदमी खड़ा रहेगा और हम भाजपा को कड़ी टक्कर देंगे। देखिए, लालू प्रसाद यादव लौटते हैं सिंगापुर से और उसके बाद मीडिया में खबरें चलने लगती हैं कि RJD अपने कई जिलाध्यक्षों को पार्टी से निकालने वाली है और पार्टी से निकालकर वहां पर नया जिलाध्यक्ष बहाल किया जाएगा और जिन जिलाध्यक्षों को निकालने निकाला जा रहा है उन पर यह आरोप है कि उन्होंने ठीक तरीके से संगठन को मजबूत नहीं किया है। तेजस्वी यादव देखिए नए नेता हैं और नए नेता के तौर पर तेजस्वी यादव एकदम से प्रयास कर रहे हैं कि कैसे भी वो पार्टी में जान फूंक दें। बिहार छोड़िए, वो तो रांची में जाकर अपनी पार्टी का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। वहां से इस बात का हुंकार भर रहे हैं कि जो लोग ये सोचते हैं कि हम यहां कमजोर हैं वो ऐसा सोचना बंद कर दें क्योंकि हम यहां कमजोर नहीं हैं। और उसके बाद तेजस्वी यादव की पार्टी RJD अब उन जिलाध्यक्षों की छटनी करेगी जिन्होंने संगठन पर काम नहीं किया है। भाजपा के बारे में हम सब लोग जानते हैं कि भाजपा ने अपने संगठन को इतना मजबूत करके रखा हुआ है, इसीलिए उनका कोई किला कोई भेद नहीं पाता है। भाजपा जो सीट जीतती है उसको कोई हरा नहीं सकता है और भाजपा उस सीट पर ध्यान देती है जहां से उनकी पार्टी हारती आ रही है। अब RJD भी यही काम करेगी। लालू प्रसाद यादव के लौटने के बाद अब फिर से RJD एकदम से अपने कार्यकर्ताओं को जोश से भरने वाली है। नए जिलाध्यक्ष बनाए जाएंगे और उसके बाद जिस बूथ स्तर की बात हम कर रहे थे उस पर भी बेहतरीन काम करने का प्लान बनाया गया है। बहरहाल इस वीडियो में हम इसी बात पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घुमाती है। अगर आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना एयरपोर्ट आना हो, आपको कुछ नहीं करना है, प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है, राइड शेड्यूल करना है और आधे किराए में आप पूरा बिहार घूम लेंगे। बहरहाल लौटते हैं RJD की तरफ से। RJD का देखिए जिलाध्यक्ष का चुनाव होता है और जिलाध्यक्ष के जो चुनाव होता है उसमें साफ तौर पर यह कहा जाता है कि जो जो नए नए जिलाध्यक्ष बनाए गए हैं उनको अपना बूथ मजबूत करना है। RJD ने ये हर जिलाध्यक्ष को काम दिया था कि अपने अपने बूथ पर आपको एक सदस्य को रखना है जो एकदम से सक्रिय हो, जो काम कर रहा हो। और उसके बाद जब RJD के शीर्ष नेतृत्व ने पता लगाया तब उन्होंने ये पाया कि बूथ स्तर पर अभी भी RJD मजबूत नहीं हुई है और अगर हर बूथ की बात की जाए तो वहां पर RJD का एक सक्रिय सदस्य नहीं है। और इसी को लेकर खबरें चल रही हैं कि 10 जिलों के जिलाध्यक्ष बदले जाएंगे, हर बूथ पर जिन्होंने काम नहीं किया है उन पर एक्शन लिया जाएगा और लालू यादव तेजस्वी यादव मिलकर RJD का संगठन भी मजबूत करेंगे।
बहरहाल उन जिलों का नाम जान लीजिए जिन जिलों से जिलाध्यक्ष लोगों की विदाई होने वाली है। नाम है नालंदा, शिवहर, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, गया, सिवान, सारण, मुंगेर, शेखपुरा और मधुबनी। इन 10 से 11 जिलों से जिलाध्यक्ष लोगों की विदाई होगी और उसके बाद नया जिलाध्यक्ष बनाया जाएगा। और जिलाध्यक्षों को यह काम दिया गया है कि आपको बूथ स्तर पर पार्टी को मजबूत करना है। देखिए, बूथ स्तर पर पार्टी को मजबूत करना क्या होता है ये समझाते हैं आपको। बूथ स्तर जो होता है, जहां पर बूथ स्तर पर वोटिंग पड़ता है, जिस दिन काउंटिंग होती है वहां पर जो लोग मौजूद होते हैं वही सक्रिय सदस्य होते हैं। वो लोग लोगों को प्रेरित करते हैं आकर वोट देने के लिए भी। वो देखते हैं कि उनके पार्टी के किसी वोटर को कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है, वो लोग लाकर वोट दिलवाते हैं और सही तरीके से उनको कभी-कभी घर भी छोड़ देते हैं। और ऐसे लोग भाजपा में हर बूथ पर मौजूद रहते हैं। अब RJD को यह बात समझ में आ गई है कि अगर हमें जीतना है या भाजपा को कंपीट करना है तो भाजपा के हिसाब से ही काम करना होगा। भाजपा इस पर 5-7 साल पहले से काम कर रही है और अब भाजपा एकदम से परिपूर्ण हो चुकी है। लेकिन RJD के सारे सक्रिय सदस्य बिहार के हर बूथ पर आपको नहीं मिलेंगे। और यही बात जब पार्टी के आला कमान को मालूम पड़ी तो वो लोग बिफर पड़े और जिलाध्यक्षों की छुट्टी की नौबत तक आ गई। और अब कहा जा रहा है कि लालू यादव लौट आए हैं तो नए सिरे से संगठन को मजबूत करने का काम किया जाएगा। ये सुनिश्चित किया जाएगा कि हर बूथ पर RJD का एक सक्रिय सदस्य हो और वो अपना जान लगाकर अपनी पार्टी के लिए काम करे। बाकी Tejashwi यादव लगे हुए हैं, तेजस्वी यादव नए जमाने के नेता हैं और उनका सोच यही है कि अगर हम जिस कॉम्पिटिटर से कंपीट कर रहे हैं तो हमको उस लायक बनना पड़ेगा। बाकी RJD कैसे कैसे ये काम करेगी इस पर भी कोई अपडेट आएगा तो आपको हम इतला करेंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। बहुत बहुत धन्यवाद।